वादे तो वादे ही होते हैं खास तोर से पाक नेताओ के वादे उस सिंग की तरह है जो देखने में तो बड़े-बड़े लगते हैं पर अंदर से खोकले ही होते हैं यानि पाकिस्तान के पी-म इमरान खान के वादे और सिंग में पूरी समानता है उन्होंने करतारपुर कोरीडोर को लेकर जो दावेवादे किये थे उसे बाजवाएंड कमपनी ने रद्धी के टोकरे में डाल दिया है कली पाक पीम के उस वादे को यह कहकर किनारे कर दिया गया था कि पाकिस्तान की सम्परभुरता के लिए करतारपुर आने वाले सिक्सरदालों के पास पासपोर्ट होना अनिवारिया है जबकि इमरान छोरे ने वैद आईडी की बाबत ट्वीट कर दिये थे अब बाजवा जमूरे ने यह कहकर अपने पीम को ही आईना दिखा दिया है कि 20 यूएस डोलर का सूल्क 9 नवंबर से ही लिया जाएगा इससे पहले इमरान खान ने एलान किया था थी करतारपूर कोरिडोर के उदगाटन के मोके पर भारते सरदालों से 20 डोलर नहीं लिये जाएंगे पर बाजवा को लगता है कि घर में खाने के लाले पड़े हैं भारत से कुछ इमदाद रूपी भीक मिल जाए तो कटोरा लिये सडकों पर सबजी मांग रहे जनता का कुछ भला हो जाए यानि दोड़ भाग कर आप भारत से मिलने वाली भीक का ही आसरा है यूँ भी भारत में फकीरों को दान करने की परंपरा सद्यों से रही है इस तेहमंद भी इन देश में इस वक्त हर तरप गरीबी और महंगाई का बिगुल बज रहा है साइद भारत को कुछ तरस आया होगा तबी तो इन भीकारियों को 20 डोलर देने को राजी हुआ वैसे भीक मांगना पाकिस्तान का 1947 से जनम सिद अधिकार रहा है दुनिया में धरम का वास्ता देकर ही भीक मांगी जाती है पाकिस्तान भी गुरु नानक जैनती के आवसर पर करतार पूर्शाईब के दर्शन कराने के लिए भीक मांग रहा है पाकिस्तानी कौम के लोग तो सौधी अरब यूई बिर्टेन तक जा जाकर भीक मांगते हैं पर इस बार भारत की जूटन इने इनके घर में ही मिल रही है यानि भारत जो इने भीक देगा उससे इनके घर के चूले जलेंगे वैसे भी यह दुनिया का एक मात्र मुल्क है जो किसी धार्मी का स्थान में परवेश देने के बाने सेवा सुल्क वसूल रहा है वै भी उस देश से जिससे लड़ने के लिए घास की रोटिया खाने की बात याक करता रहा है इसका मतलब यह है कि अब घास खरीदने के लिए भी इसे भारत के पैरों में गिड़ गिड़ना पड़ रहा है इसलिए भीक का नाम इसने सेवा सुल्क रख दिया है दरसल करतार पूर्शाइब के लिए यात्रा सुरू होने में चंद गंटे ही बचे हैं मगर पाकिस्तान की पैंतरे बाजी है कि खतम ही होने का नाम नहीं ले रही है इसके लिए इमरान खान की विश्वसिनेता को भी पाक सेना ने उरे परेक कर दिया है इसे यह साबित भी हुआ है कि पाकिस्तान में इमरान खान के वाले कटपुतली से जादा कुछ नहीं है ना उनके फैसलों की कोई एहमियत है ना उनकी जबान की यहां सब कुछ पाक सेना के एसाब से चल रहा है संभवते यह दुनिया का वे पहला मुगल छाप देश है जिसमें वजीर आजम के पद की कोई गरीमा नहीं है यहां सेना कितनी ताकतवर है यह अब पूरी तरह साबित हो चुका है मजे की बात यह है कि दुनिया के सभी देश पाक पीम और पाक सेना के इस वेवार को देख रहे है खास बात यह है कि पाक फोज ने इमरान खान के उस तीसरे फैसले को भी पल्टा है जिसमों ने काया था कि करतारपुर साहिब के लिए रेजिस्टेशन की जानकारी दस दिन पहले देनी जरूरी नहीं होगी लेकिन इमरान सरकार के परवक्ता साब फैसलने साब कर दिया है कि उन्हें दस दिन पहले जानकारी देनी होगी यानि भारत सरकार भारत सरदालों की लिष्ट पाकिस्तान को 10 दिन पहले भेजा करेगी भारत सरदालों को वैद पासपोर्ट रखना होगा और करतारपुर साहिब के दर्सन के लिए पाकिस्तान सरकार को 20 डोलर यानि करीब 14 रुपे की भीक भी देनी होगी वैसे कल के वीडियो में हमने ये भी इस पश्ट कर दिया था कि पाकिस्तान करतारपूर गलियारे के नाम पर इतना घबराया हुआ क्यों है जिन्होंने ये वीडियो नहीं देखा है उसे एक बार जुरू देखना चाहिए पर फिलाल पाकिस्तान के पिम की गलियों में फोज दुआरा किये जारे गदहिया नर्तका अनंद केवल भारत ही नहीं पूरी दुनिया उठा रही है हो सकता है 48 गंटों के बाद यहां तेहमंद लेराते हुए भी नजर आए आसा है दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा आपसे सिगर बेट होगी तब तक के लिए अनुमती दीजिए जै जवान जै किसान जै हिंद वन्दे मातरा